हेलो स्टूडेंट्स, चलिए आज भी हम लोग क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन पे और इफेक्टिव मीडियम कंप्लीट करेंगे हम लोग और equilibrium of suspended point charge particle complete करेंगे और उसके बाद फिर हम लोग स्टार्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड। सो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग क्वेश्चन से। ओके, सो फर्स्ट क्वेश्चन होगा हमारा आज का, आज की क्लास का, आ, वो प्रिंसिपल ऑफ सुपरपोजिशन पे होगा। जैसे कि एक हम लोग ट्रायंगल लेंगे, राइट एंगल ट्रायंगल, और इस राइट एंगल ट्रायंगल में हम लोग उसके हर वर्टेक्स पे एक चार्ज पार्टिकल को प्लेस करेंगे। ओके, और फिर हम लोग किसी एक चार्ज पार्टिकल पे बाकी की वजह से देखेंगे force. Okay, Q Q Q A A. Okay, so हम लोग सपोज करें कि इस वाले पे चार्ज पे हम लोग फोर्स फाइंड आउट कर रहे हैं, जिसको मैंने अभी रब किया है। ओके, सो यहाँ पर अगर हम लोग फोर्स फाइंड करेंगे इस चार्ज पार्टिकल पे जो ब्लू से डॉट से मार्क किया है, तो एक फोर्स इस डायरेक्शन में होगा राइटवर्ड में, क्योंकि ये वाला जो फोर्स है ये इस पे फोर्स राइट में लगाएगा और ये इस पे इधर की तरफ फोर्स लगाएगा। कितना फोर्स होगा तो के क्यू स्क्वायर, बिकॉज दोनों चार्ज का मैग्नीट्यूड सेम है, और एक फोर्स इस डायरेक्शन में होगा बिकॉज दोनों यहाँ पर रिपेल करेंगे, और यहाँ पर देखो दोनों फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है, और जब दो फोर्स का मैग्नीट्यूड सेम हो, ठीक है, तब हम लोग रिजल्टेंट के लिए एक फार्मूला लास्ट क्लास में डिराइव किए थे, वो फार्मूला था R is equal to two A cos theta by two. तो वहाँ पर हम, यहाँ पर हम लोग उस फार्मूले को अप्लाई कर सकते हैं। Okay, two A cos theta by two. Okay, आप लोगों को पूरा कंप्लीट कोर्स मिलेगा इस पे फिजिक्स का, और अगर इसको चैनल को आप सब्सक्राइब करते हैं तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि आपको कंप्लीट ऐसा मतलब फिजिक्स जहाँ पे आपको न्यूमेरिकल्स, थ्योरी सब कुछ एक साथ मिले, कंप्लीट पैकेज, वो बहुत कम आपको जगह मिलता है जो आपको यहाँ पर मिलेगा। सो डियर स्टूडेंट्स, आप सब्सक्राइब करें चैनल को, आपको बहुत बेनिफिट होने वाला है। देखिए यहाँ पर हम लोगों को कॉस 45 डिग्री मिलेगा। अब आप इसको two K Q square by A square, okay, into one upon root two. अब आप रूट टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो आपको और ये सिंप्लीफाई, सिंप्लीफाइड फॉर्म में दिखेगा, because K Q square by A square, और यहाँ से ये two by root two into root two upon root two. अब ये तो टू हो जाएगा, तो आपको मिल जाएगा root two K Q square by A square. Okay, तो ये आपको एक सिंप्लीफाइड फॉर्म में इसका रिजल्ट आ गया। बाकी इसका रिजल्ट यहाँ भी, ये भी करेक्ट था, बट अगर सिंप्लीफाइड फॉर्म में देखें तो हम लोग ये रिजल्ट भी करेक्ट है, दोनों करेक्ट है। ओके, चलिए अब हम लोग नेक्स्ट और क्वेश्चन देखेंगे।
जैसे कि अगर मान लीजिए, सपोज करें कि आपके पास एक इस टाइप का पेंटागन लेते हैं हम लोग, ओके, चलो पहले हेक्सागन लेके समझते हैं, क्योंकि हेक्सागन से अगर समझ में आ जाएगा तो फिर पेंटागन का कॉन्सेप्ट भी आपको समझ में आ जाएगा। ओके, देखिए हम लोगों के पास सपोज करें कि एक पेंटागन है और सभी ये रेगुलर पॉलीगॉन है, साइड सबका equal A A A A. Okay, charge यहाँ पर क्यू है, यहाँ पर भी चार्ज क्यू है, इधर में भी चार्ज क्यू है, इधर में भी चार्ज क्यू, सारे वर्टेक्स पे चार्ज क्यू है। ओके, तो सारे वर्टेक्स पे चार्ज क्यू है अगर, और हम सेंटर पे अगर यहाँ पे जाते हैं इलेक्ट्रिक फील्ड निकालने के लिए, तो देखिए अगर रेगुलर पॉलीगॉन है, डायग्राम यहाँ पे थोड़ा परफेक्ट नहीं है, अगर रेगुलर पॉलीगॉन है तो आप देखेंगे तो ये जो है ना फोर्स अगर इधर अप्लाई करेगा तो ये वाला चार्ज इधर की तरफ फोर्स अप्लाई करेगा तो कैंसिल आउट कर देगा, ये इधर फोर्स देगा तो इस डायरेक्शन से फोर्स हमें इधर मिलेगा। ओके, ये अगर इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करेगा तो ये वाला चार्ज इधर करेगा, क्योंकि सारे चार्जेस इक्वल हैं। अगर अनइक्वल होगा फिर आपको फाइंड करना पड़ेगा, अगर अनइक्वल होगा तो सारे आपको फाइंड करने पड़ेंगे, बट अगर यहाँ पर इक्वल है तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए आपको यहाँ पर नेट जो फोर्स मिलेगा है ना, नेट फोर्स जो मिलेगा यहाँ पर वो आपको मिलेगा इस वाले चार्ज पे, जो सेंटर पे चार्ज है आपको मिलेगा नेट फोर्स ज़ीरो, क्योंकि सारे फोर्सेज एक दूसरे को कैंसिल कर दे रहे हैं। ओके, तो नेट फोर्स आपको ज़ीरो मिलेगा। अब इस केस में एक ऐसा भी क्वेश्चन यहाँ पे फॉर्म कर सकते हैं हम लोग कि अगर सारे वर्टेक्स पे चार्जेस का मैग्नीट्यूड तो इक्वल हो बट किसी एक पे साइन उल्टा हो जाए, ठीक है, किसी एक पे साइन उल्टा हो जाए, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पर। फॉर एग्जांपल जैसे ये भी हेक्सागन बना ले हम लोग पहले, और हेक्सागन बनाने के बाद देखिए सारे वर्टेक्स पे चार्ज आप रख दीजिए Q Q Q Q Q, और एक वर्टेक्स पे अभी चार्ज मत रखिए आप, है ना, पहले चार्ज नहीं रखते हैं लोग, चार्ज नहीं रख के देखते हैं क्या होता है। तो अगर हम चार्ज यहाँ पर नहीं रखें तो देखिए अब क्या होगा कि अगर सेंटर पे एक चार्ज रख करके हम लोग इस पर फोर्स देखें तो ये इधर की तरफ फोर्स अप्लाई करेगा, है ना, तो इधर में फोर्स इधर अप्लाई किया और दूसरा ये वाला जो चार्ज है वो इधर फोर्स देगा और ये इस डायरेक्शन में कैंसिल आउट कर देगा। सिमिलर प्रोसेस से अगर हम देखें तो ये इस डायरेक्शन में फोर्स अप्लाई करेगा ओके, और ये दोनों भी एक दूसरे को कैंसिल आउट करेगा। बट जो ये थर्ड वाला, जो फिफ्थ वाला फोर चार्ज है, ये इस की तरफ फोर्स अप्लाई करेगा और इसको कोई नहीं है बैलेंस करने वाला, मतलब इसको कोई बैलेंस करे, कर ही नहीं सकता है। तो यहाँ पर हम क्या देख रहे हैं कि ये फोर चार्जेस एक दूसरे को कैंसिल कर रहे हैं, बट फिफ्थ चार्ज को कोई कैंसिल नहीं करने वाला है। मतलब यहाँ पे सारे के सारे चार्जेस कंप्लीटली कैंसिल कर रहे हैं सिर्फ एक चार्ज को छोड़ करके। तो आपको जो यहाँ पे नेट फोर्स मिलेगा, और एक चीज़ और है यहाँ पे हेक्सागन में आपको याद रखना पड़ेगा कि अगर रेगुलर हेक्सागन है तो अगर साइड लेंथ ए है तो वर्टेक्स और सेंटर के बीच का डिस्टेंस भी ए होता है। तो आपको यहाँ पर नेट फोर्स क्या मिल जाएगा, K Q square by A square. Okay dear students, आपको ये फोर्स मिलेगा। अब इसको आप अच्छे से समझ लीजिए, कुछ अगर डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं इसको किसी वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दिया करूँगा, ठीक है। कोई भी डाउट्स होने से आप पूछेंगे तो मैं आपको एक ऐसा वीडियो बनाया करूँगा जिस बीच बीच में जहाँ पे इन सब चीज़ों को एक्सप्लेन किया करूँगा। ओके, अब देखिए, अब यहाँ पे मैंने चार्ज नहीं रखा है तो कितना मिला, K Q square by A square. But अगर मैं चार्ज एक रखता विद नेगेटिव साइन तो क्या मिलता है ना। अब ये भी आपको मैं दिखा रहा हूँ। जैसे मान लीजिए फिर से वही सेम हेक्सागन बनाना है आपको, सपोज करें हेक्सागन हम लोगों के पास हो गया, बन गया, रेगुलर हेक्सागन बनाना है, ठीक है। तो आप बनाइए और देखिए, थोड़ा सा साइज डिफरेंट हो सकता है तो परेशान नहीं हो। अब देखिए, अब यहाँ पे चार्जेस मान लीजिए, ठीक है, आपने क्यू क्यू ये सब चार्जेस आपने पुट कर दिए, एक सेंटर पे भी आपने चार्ज ले लिया क्यू, ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अब क्या हुआ कि हम लोग यहाँ पर एक जो चार्ज रखेंगे वो माइनस क्यू रखेंगे, ठीक है। और रेगुलर हेक्सागन है तो सबका साइड लेंथ आप, अ, सेम लिखेंगे, और वर्टेक्स और सेंटर से बीच का जो डिस्टेंस होता है वो भी सबके लिए साइड के इक्वल ही होता है। मतलब ये हुआ कि अगर ये ए है तो यहाँ सेंटर से वर्टेक्स भी ए होगा, सेंटर से वर्टेक्स सब ये ए होगा, सब ए ए ए ए सब ए होगा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया है, तो मैंने यहाँ पर नेगेटिव साइन रखा है पॉजिटिव की, अ, जीरो की जगह पे। यहाँ पे जीरो चार्ज था, यहाँ पर नेगेटिव चार्ज, प्रीवियस क्वेश्चन में पॉजिटिव था, फिर मैंने चार्ज को रिमूव कर दिया तो इतना फोर्स मिला, फिर मैंने नेगेटिव चार्ज रख दिया। तो अब देखिए क्या होगा, ये दोनों चार्ज एक दूसरे को यहाँ पर कैंसिल कर देंगे, है ना। ये सेंटर था अपना, तो ये दोनों चार्जेस एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, ठीक है, फोर्स वाइज ये दोनों चार्जेस एक दूसरे को कैंसिल करेंगे। ओके, थोड़ा लाइन टेढ़ा हो गया, देखिए ये दोनों चार्जेस एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, बट ये जो चार्ज है फिफ्थ नंबर चार्ज, ये इसको कोई कैंसिल नहीं कर पाएगा। मैं आपको दिखा रहा हूँ क्यों।
क्योंकि ये फिफ्थ चार्ज जो है ना पॉजिटिव है तो रिपेल करेगा, ये पॉजिटिव है तो ये इधर रिपेल करेगा, ठीक है। और ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, देखिए ये पॉजिटिव था ये पॉजिटिव था तो रिपेल हुआ तो इधर गया, और ये नेगेटिव है ये पॉजिटिव है तो जब ये दोनों रिपेल करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे तो वो भी इधर ही आएगा। तो इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर एक फोर्स और आ गया, तो आप क्या बोलेंगे कि एफ नेट इस डायरेक्शन में होगा और ये एफ नेट किसके बराबर होगा, तो दो फोर्स के बराबर होगा, एफ प्लस एफ के बराबर होगा। और दो फोर्स क्यों हुआ, तो एक इसकी वजह से और एक इसकी वजह से, क्योंकि इसने रिपेल किया और इसने अट्रैक्ट किया, इसलिए दो फोर्स लगा। तो अब आपको यहाँ पर लिखना पड़ेगा K Q square by A square plus K Q square by A square. तो आपको यहाँ से मिल जाएगा two K Q square by A square. Okay, video बच्चों छोटा-छोटा बना रहा हूँ मैं, सिर्फ तीस मिनट का, बीस मिनट का। उसका रीज़न है कि ज़्यादा स्पेस है नहीं, है ना, जिस टैबलेट बना रहा हूँ मैं, तो अभी छोटा-छोटा वीडियोस बना के ही अपलोड कर रहा हूँ। अगर मर्ज करने की कोशिश करूँगा तो मर्ज भी नहीं हो पा रहा है, तो मर्ज करने के लिए भी उसको स्पेस की ज़रूरत है ताकि दो वीडियो मर्ज होकर के बड़ा स्पेस ले सके। ओके, सो अभी कुछ दिन तक ऐसी छोटा-छोटा वीडियोस मिलेगा आपको और इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस भी मिलेंगे, आप उसको प्रैक्टिस कीजिए, है ना। और देखिए कुछ अगर डाउट होने से आप इसमें पूछ भी सकते हैं, ठीक है। तो बच्चों ये हो गया इस चीज़ का, ठीक है। चलिए अब हम लोग देखेंगे यहाँ पर कि अगर हम चार्ज पार्टिकल को सस्पेंड कर रहे हैं और इक्विलिब्रियम में है तो क्या होगा, है ना। अगर चार्ज पार्टिकल्स को हम लोग सस्पेंड करें, सस्पेंडेड फॉर्म में रखें और इक्विलिब्रियम में रखें तो क्या होगा, जैसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, देखिए हेडिंग आप लोग लिख लीजिए, equilibrium of suspended charge particle. बहुत मेहनत लगता है बच्चों बनाने में वीडियो। आप लोग से उम्मीद मैं करता हूँ कि आप सब लोग सब्सक्राइब करेंगे, इसको लाइक करेंगे, क्योंकि एक वीडियो बनाने के लिए बहुत टाइम देना पड़ता है। सो <laughs> आई होप आप सब लोग समझेंगे इस चीज़ को। Equilibrium of suspended charge particles, देखिए अब यहाँ पर क्या है कि मान लिया, जस्ट सपोज करें कि आपने ऐसे दो चार्ज पार्टिकल, मैं आपको डायग्राम से अच्छे से विजुलाइज कराऊंगा। आपने क्या किया, दो ऐसे एकदम पतले पतले धागे ले लिया, है ना, स्ट्रिंग ले ली, और स्ट्रिंग दो पतला पतला लेकर के आपने ऐसे दो स्फीयर आपने ऐसे ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अभी इन दोनों स्फीयर पे आपने कोई चार्ज नहीं दिया है, दोनों स्फीयर अभी अनचार्ज्ड है। फिर क्या हुआ कि आपने दोनों पे सिमिलर चार्ज दीजिए, डिसिमिलर देंगे तो अट्रैक्ट होगा, बट हम लोग अभी अट्रैक्शन नहीं दिखा रहे, हम लोग अभी रिपल्शन दिखाएँगे। तो दोनों पे आप सिमिलर नेचर का चार्ज लीजिए। तो जैसे ही आप चार्ज देंगे तुरंत ये क्या होगा, एक दूसरे को रिपेल करना स्टार्ट कर देंगे। जैसे आप चार्ज देंगे ना तो तुरंत ये लोग एक दूसरे को रिपेल करना स्टार्ट करेंगे। और अब यहाँ पर कंडीशन कैसा बन जाएगा देखिए, एक बार मैं यहाँ पर चार्जेस मेंशन कर देता हूँ, यहाँ पर चार्जेस मैं मेंशन कर देता हूँ। मान लीजिए यहाँ पर चार्ज आपने क्यू दिया, ठीक है, और मास एम दे दिया, यहाँ पर भी चार्ज क्यू और मास एम दे दिया। तो अब क्या हुआ, जब चार्जेस एक दूसरे को रिपेल करेंगे तो क्या, क्या कंडीशन बनेगा ये भी देखिए। यहाँ पर ग्रेविटी भी एक्ट करेगा, ग्रेविटी का इफेक्ट कम होगा बट एक्ट जरूर करेगा। तो अब दोनों एक दूसरे को रिपेल करके कंप्लीटली इस पोजीशन में ऐसे आ जाएँगे। देखिए इस पोजीशन में ऐसे आ जाएंगे ये लोग, कंप्लीटली 180 पे नहीं जाएंगे ये लोग, है ना, कंप्लीटली 180 पे जैसे मतलब ऐसे नहीं जा सकते हैं ये लोग, क्योंकि यहाँ पर ग्रेविटी भी अभी काम कर रहा है, एट प्रेजेंट काम कर रहा है ग्रेविटी, तो इसलिए कंप्लीटली इस तरीके से हॉरिजॉन्टली नहीं जा सकते हैं। अब ये मान लीजिए वर्टिकल से थीटा एंगल पे दोनों चले गए, इस डायरेक्शन में एम जी काम किया इस पे, इस वाले पे भी एम जी काम करेगा। जब ग्रेविटी नहीं होगा तो क्या इसका इफेक्ट होगा ये भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, है ना, वो भी मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा। जबकि जब ग्रेविटी नहीं होगा तो क्या होगा। अब देखिए इनके बीच का जो डिस्टेंस है, कुछ सेपरेशन है, उसको आप एल कंसीडर कर लीजिए कि एल सेपरेशन पे दोनों आ चुके हैं। तो अब चार्जेस मालूम है अपने को, तो यहाँ पर फोर्स लगेगा इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, और इस डायरेक्शन में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स लगेगा, और यहाँ पे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होगा कितना, K Q square by L square, है ना, दोनों साइड में सेम फोर्स लगेगा। किसी एक का डायग्राम ड्रॉ करने से भी हो जाएगा काम अपना, बट दोनों डायग्राम मैं आपको एक साथ ड्रॉ करके दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इस चीज़ को कि ये सेम लाइन को अगर आप ऐसे पास कराएंगे तो ये इक्वल एंगल यहाँ पर बनेगा थीटा, क्योंकि ये भी वर्टिकल लाइन, ये भी वर्टिकल लाइन, ठीक है, तो थीटा एंगल का फॉर्मेशन होगा। अब यहाँ से आप एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कीजिए तो tan theta is equal to, देखिए ये और ये लाइन पैरेलल हो गया, इसका मतलब tan theta is equal to perpendicular upon base, and perpendicular कितना है, एंड परपेंडिकुलर है आपके पास यहाँ पर tan theta is equal to F E upon M G. Okay, so यहाँ पर आप क्या करेंगे, एफ ई को रख देंगे K Q square by L square M G. तो आपके पास यहाँ से tan theta मिल जाएगा, tan theta is equal to K Q square by L square M G. तो ये हो गया tan theta, है ना, ये tan theta हो गया। अब देखिए आप, आपको tan theta clearly मालूम हो गया। अब इस डायरेक्शन में जैसे कि ये स्ट्रिंग है तो इस डायरेक्शन में टेंशन भी होगा, और अगर ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में है मतलब टेंशन और ये एम जी और एफ ई, ये तीनों फोर्स इक्वल टू क्या होना चाहिए, जीरो, क्योंकि अगर इक्विलिब्रियम में है तो नेट फोर्स सिस्टम पे क्या होना चाहिए, जीरो।
तो इक्विलिब्रियम में होने का मतलब हुआ net force equal to zero. तो आप लिख सकते हैं टेंशन वेक्टर फॉर्म में plus F E plus M G को वेक्टर फॉर्म में आप इक्वल टू ज़ीरो कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ से आपको नेट फोर्स ज़ीरो इक्वल कर दिया आप इक्वल टू, और यहाँ से आप एंगल निकाल सकते हैं कि जो स्ट्रिंग है वो वर्टिकल से कितना एंगल फॉर्म कर रहा है, तो आप ये निकाल सकते हैं, है ना। तो कोई भी जब इक्विलिब्रियम में होगा सस्पेंडेड पॉइंट चार्ज सिस्टम, तो आप इस तरीके से एंगल निकाल सकते हैं, ठीक है। इवन आप नेट फोर्स भी जो है यहाँ पर जीरो करने के बाद भी आप टेंशन फाइंड कर सकते हैं। जैसे अगर आपसे पूछा जाए कि स्ट्रिंग में टेंशन कितना होगा, तो आप वो भी फाइंड कर सकते हैं, जैसे पाइथागोरस अप्लाई करके, बिकॉज देखिए अगर टेंशन इधर है तो मतलब ये लाइन टेंशन वाला हो गया, है ना, और ये, ये एफ ई हो गया, तो आप यहाँ से पाइथागोरस अप्लाई कर सकते हैं, F E square plus M G square, है ना, रूट के अंदर कर सकते हैं आप इसको, तो ये भी आपको मिल जाएगा। अगर आप चाहें तो कंपोनेंट ब्रेक करके भी देख सकते हैं, जैसे यहाँ पे इधर टेंशन है तो आप यहाँ पे एक वर्टिकल लाइन डालिए तो ऑल्टरनेट एंगल यहाँ पर कितना हो जाएगा, थीटा, तो आप इधर क्या मिलेगा, टी कॉस थीटा, और इस डायरेक्शन में क्या मिल जाएगा, टी साइन थीटा। तो देखिए अगर ये इक्विलिब्रियम में है इसका मतलब T cos theta is equal to M G होना चाहिए और T sine theta is equal to F E होना चाहिए। तो यहाँ से ये भी आप इक्वेशन फॉर्म कर सकते हैं कि T cos theta is equal to M G and T sine theta is equal to F E. दोनों इक्वेशन को अगर आप स्क्वेयरिंग करके ऐड करें, देखिए T square sine square theta plus T square cos square theta is equal to F E square plus M G whole square. तो टी इज इक्वल टू आपको क्या मिलेगा, root over F E square plus M G whole square, ये भी मिल सकता है। अगर आप दोनों इक्वेशन को डिवाइड करते हैं तो आपको tan theta is equal to F E upon M G भी मिल जाएगा। तो दोनों तरीके से, दोनों मेथड से आप कंपोनेंट्स ब्रेक करके भी कर सकते हैं और सिंपल पाइथागोरस अप्लाई करके भी आप इसको लिख सकते हैं, कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको फ़ायदा ये होगा कि आप एंगल वगैरह अगर आप फाइंड करना चाहते हैं, डिटरमाइन करना चाहते हैं, तो आप एंगल भी यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। ओके, चलिए अब हम लोग इफेक्ट ऑफ मीडियम देखेंगे कि मीडियम का इफेक्ट इसमें क्या होता है, है ना। तो उसके लिए हमें एक टर्म यहाँ पर डिफाइन करना पड़ेगा, रिलेटिव परमिटिविटी, है ना, रिलेटिव परमिटिविटी। बच्चों कोई भी इसमें डाउट हो, हो आपको तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके पूछें। ओके, चलिए अब मैं आपको एक समझा रहा हूँ यहाँ पर रिलेटिव परमिटिविटी, है ना, क्योंकि मीडियम का इफेक्ट भी देखना पड़ेगा हम लोगों को, तो उसके लिए पहले समझना पड़ेगा रिलेटिव परमिटिविटी, इसको एप्सिलॉन आर से हम लोग डिनोट करते हैं और इसको डिफाइन किया जाता है epsilon R is equal to permittivity of medium upon permittivity of free space. ये हम लोग इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। ये जो एप्सिलॉन है इसको आप चाहें तो एप्सिलॉन एम भी लिख सकते हैं और इसको बोलेंगे हम लोग परमिटिविटी ऑफ मीडियम, और जो एप्सिलॉन नॉट है इसको बोलते हैं हम लोग permittivity of free space. Okay, तो आप यहाँ से देखिए जो मीडियम का है ना, वो मीडियम का आप क्या लिख सकते हैं, epsilon R into epsilon naught, ठीक। अब सपोज करें कि आपके पास, अब सपोज करें कि आपके पास एक चार्ज पार्टिकल है, दो चार्ज पार्टिकल हैं, Q one and Q two, इनके बीच का डिस्टेंस एल है और इसको आपने एयर मीडियम में रखा है, तो आपको फोर्स क्या मिल जाएगा, Q one Q two upon four pi epsilon into L square, into L square. तो आपको ये जो है ना यहाँ से एप्सिलॉन नॉट है ना, क्योंकि एयर में है तो एप्सिलॉन नॉट, फ्री स्पेस या फिर एयर को हम लोग एप्सिलॉन नॉट से डिनोट करते हैं परमिटिविटी को, ये आपको मिलेगा। ओके, अगर इसी सेम सेटअप को without disturbing distances between them, अगर आप डिस्टेंस को डिस्टर्ब नहीं करते हैं और सेम सेटअप को ले जा करके एक डिफरेंट मीडियम में आप अगर प्लेस्ड करते हैं, मान लीजिए यहाँ पर एक अपने पास डिफरेंट मीडियम है और इस डिफरेंट मीडियम में ले जाके आप सेम सेटअप को यहाँ पर रख देते हैं एल डिस्टेंस पे, है ना, एल डिस्टेंस पे सेम सेटअप आप ले जा करके यहाँ पर रखिए। ओके, तो अब जो न्यू फोर्स आपको मिलेगा, अब जो एफ डैश जो न्यू फोर्स होगा, या फिर मीडियम लिख देते हैं एफ एम मतलब मीडियम, अब यहाँ पर क्या हो जाएगा देखिए, Q one Q two upon four pi epsilon L square, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर आप रेशियो लीजिए दोनों का, है ना, या फिर पहले आप इसको और सिंप्लीफाई कर लीजिए। देखिए F M is equal to Q one Q two और एप्सिलॉन की जगह पे आप लिख सकते हैं four pi epsilon R into epsilon naught into L square. अब जो वन अपॉन एप्सिलॉन आर है ना, इसको आप साइड में कर दीजिए, कॉमन कर लीजिए, Q one Q two upon four pi epsilon naught L square, आप ऐसे इसको लिख सकते हैं। अब देखिए ये जो है ये तो एयर वाला हो गया है ना, तो आप इसको लिखेंगे कि F M is equal to F upon epsilon R. तो आपको epsilon R is equal to क्या मिलेगा, F upon F M. Even इसको एफ नॉट कर दीजिए, एयर के लिए एफ नॉट कर दीजिए, ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। और एप्सिलॉन नॉट के टर्म में क्या मिला था हम लोगों को, epsilon M upon epsilon naught. तो देखिए जो यहाँ पर रिलेटिव परमिटिविटी है, ठीक है, जो रिलेटिव परमिटिविटी है वो आपको फोर्स और परमिटिविटी दोनों के टर्म में आपको दिख गया, ठीक है। तो फोर्स यहाँ पर मीडियम पे डिपेंड करेगा, ये चीज़ अपने को इस डेरिवेशन से क्लियर दिख रहा है कि अगर हम मीडियम चेंज करेंगे तो फोर्स डिपेंड करेगा। अब यहाँ पर एक चीज़ और भी है कि इनके बीच का जो फोर्स होगा ना वो चेंज नहीं होता है। अब आप, अब आपको लगेगा सर आपने तो अभी बोला कि डिपेंड कर रहा है तो चेंज होगा, आप बोल रहे हैं नहीं चेंज होगा। नहीं, मैं आपको क्या समझा रहा हूँ उसको समझिए। ये और ये मतलब Q1 Q2 पे जितना फोर्स लगाएगा उतना ही Q2 Q1 force लगाएगा, क्योंकि न्यूटन्स का थर्ड लॉ तो यही बोलता है कि एक दूसरे पे इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगेगा, मतलब Q1 और Q2 एक दूसरे पे इक्वल एंड अपोजिट फोर्स लगाएँगे। तो यहाँ पर इनके बीच में जो फोर्सेज होगा वो चेंज नहीं होगा, बट इंडिविजुअल पे चेंज होगा। Okay, so F net does not change with the medium, but force on Q1 will change. Okay, clear हो गया बच्चों? ठीक है, तो बस ये इफेक्ट ऑफ मीडियम है। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग अब देखेंगे ग्रेविटी फ्री रीजन में जब हम चार्ज पार्टिकल को रखेंगे, सस्पेंड करेंगे तो क्या फ़र्क पड़ेगा, है ना। ग्रेविटी फ्री रीजन है तो ग्रेविटी फ्री रीजन में जैसे मान लीजिए आपने यहाँ पर चार्ज पार्टिकल को जब रखा तो अब वहाँ पर मैक्सिमम रिपल्सन काम करेगा, और जब मैक्सिमम रिपल्सन काम करेगा तो दोनों स्ट्रिंग ऐसे एक दूसरे के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में आ जाएँगे, है ना। मतलब ये जो स्ट्रिंग था इधर में पहले वो इधर आ जाएगा और जो इधर था पहले वो इधर आ जाएगा। तो अगर दोनों स्ट्रिंग का लेंथ एल और एल है और इस पे चार्ज मान लीजिए क्यू था और इस पे जस्ट सपोज करें चार्ज क्यू था, दोनों पे मास एम एम, ओके। तो अब यहाँ पर इसमें देखिए आपको जो दिखेगा इन दोनों के बीच का एंगल कितना हो जाएगा, 180। ओके, सो एंगल 180 हो जाएगा और इन दोनों के बीच में फोर्स कितना हो जाएगा, तो K Q square by twice L whole square, है ना, ये अपने पास यहाँ मिल जाएगा, ठीक है। तो हम लोगों के पास ये, आ, कंप्लीट पूरा फोर्स आ जाएगा और इनके बीच का एंगल भी मिल जाएगा। तो ग्रेविटी फ्री रीजन में क्या होता है, एमजी का इफेक्ट जीरो हो जाता है। तो एमजी का इफेक्ट जो अब अगर ये जीरो हो गया तो एमजी रहेगा नहीं, तो एमजी इसको नीचे की तरफ पुल नहीं करेगा, इसीलिए ये कंप्लीटली अपोजिट में हो जाते हैं, ठीक है। चलिए अब दो तीन क्वेश्चन हम लोग और डिफरेंट टाइप्स का देखेंगे। जैसे अगर हम चार्ज पार्टिकल को, अ, तीन चार्ज पार्टिकल, इसमें बीच वाला चार्ज पार्टिकल को हम कुछ अगर डिस्प्लेस करें उसके इक्विलिब्रियम पोजीशन से, तो उस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, है ना। Okay, so let's start this question.
सपोज करें हमारे पास यहाँ पर एक चार्ज पार्टिकल है और जस्ट इसके मिड पॉइंट पे एक दूसरा चार्ज पार्टिकल है, है ना, और दो चार्ज पार्टिकल क्यू क्यू दे दिया मैंने दोनों साइड में, एकदम एग्जैक्टली मिड पॉइंट पे, इधर से एल डिस्टेंस और या फिर ए डिस्टेंस कंसिडर कीजिए, और इधर से ए डिस्टेंस, और यहाँ पे एक स्मॉल चार्ज क्यू आपने ले लिया। ओके, अब क्वेश्चन के स्टेटमेंट है, if we displace Q along displace Q along axis by x distance, then find then find first net force, first net force, second time period of SHM, जो SHM होगा उसका टाइम पीरियड कितना होगा ये फाइंड करना है। ठीक है, तो ये क्वेश्चन हो गया। ओके, और इसका डायग्राम हो गया। ठीक है, अब देखिए अब इसका सॉल्यूशन कैसे होगा। इसमें आपको नेट फोर्स फाइंड करना है, मतलब अभी ये चार्ज पार्टिकल अपने इक्विलिब्रियम पोजीशन पे है, मतलब ये जितना फोर्स इधर लगाएगा उतना ही इधर फोर्स लगाएगा, तो इस पर नेट फोर्स क्या मिलेगा, अभी एट प्रेजेंट जीरो मिलेगा। तो अब इसको अगर आप इसके एक्सिस के अलॉन्ग चाहे इधर डिस्प्लेस करें या फिर इधर करें, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, किसी भी साइड में आप इसको डिस्प्लेस कर सकते हैं। तो जैसे आप इसको डिस्प्लेस करेंगे इसको, तो यहाँ पे सपोज यहाँ पे चार्ज था और आपने इसको अभी इधर की तरफ एक्स डिस्टेंस से डिस्प्लेस कर दिया, तो अब चार्ज पार्टिकल स्मॉल क्यू यहाँ आ गया, तो अब इसका डिस्टेंस कितना रिमेनिंग रह जाएगा, एक्स माइनस एक्स, और ये डिस्टेंस कितना रिमेनिंग हो जाएगा, ए प्लस एक्स। तो A minus X, A plus X, A minus X, A plus X, ये इसका रिमेनिंग डिस्टेंस हो जाएगा। ओके, तो अब आप यहाँ पर फोर्स निकालिए, इसको आप चार्ज पार्टिकल वन, इसको चार्ज पार्टिकल टू मानिए। तो चार्ज पार्टिकल वन की वजह से अगर फोर्स देखेंगे अब, then K Q into small q upon A plus X whole square. F two अगर आप देखेंगे तो K into Q into small q upon A minus X whole square. Okay, अब देखिए जिसमें यहाँ पर देख सकते हैं इसका डिनोमिनेटर कम है, इसका डिनोमिनेटर ज़्यादा है, तो ऑब्वियस सी बात है ये फोर्स ज़्यादा होगा, ये फोर्स कम होगा। तो आप यहाँ लिखेंगे F net is equal to F two minus F one. Okay, अब यहाँ से जो आपको एफ टू हम लोगों को मिलेगा वो whole square और यहाँ से K Q into small q upon A plus X whole square. Okay, so अब यहाँ से आप के क्यू क्यू को कॉमन कर सकते हैं, आप इसको कॉमन कीजिए। उसके बाद जब आप a माइनस एक्स का होल स्क्वायर और a प्लस एक्स का होल स्क्वायर जब आप एलसीएम लेंगे तो ए स्क्वायर एक्स स्क्वायर का होल स्क्वायर आपको मिलेगा यहाँ से, ठीक है। फिर इसमें आप A square plus X square plus twice a x minus A square plus X square minus twice a x, ये आपको मिल जाएगा। अब यहाँ से आप इसको कैंसिल करेंगे, ये माइनस इधर मल्टीप्लाई होगा तो प्लस हो जाएगा, फिर के क्यू क्यू तो आपको मिल जाएगा four a x upon A square minus X square to the whole square, ठीक है। ये आपको यहाँ से एफ नेट मिल गया। तो जो एफ नेट का पूछा गया आपसे क्वेश्चन में, आपको मालूम हो गया। अब रही बात की ये कि एस एच एम करेगा या नहीं करेगा, क्योंकि एस एच एम करेगा तभी इसका टाइम पीरियड होगा। तो ये समझना कि एस एच एम होगा या नहीं होगा। अब देखिए, अब जैसे ही आप इसको यहाँ पर पुल करके लेके आ रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है कि यहाँ पर एफ टू का वैल्यू ज़्यादा हो जाएगा एफ वन से, क्योंकि एफ टू में डिनोमिनेटर आपको कम दिखेगा। तो जैसे आप इसको पुल करके लेके आए और जैसे आप इसको रिलीज करेंगे, whenever you release this charge, तो ये इस पर नेट फोर्स इस डायरेक्शन में काम करेगा, क्योंकि एफ टू का डायरेक्शन ये है एंड एफ वन का इधर है। यहाँ पर एफ टू इधर काम कर रहा है और एफ वन इधर काम कर रहा है, बट एफ टू स्ट्रॉन्गर है। तो जैसे आप इसको रिलीज करेंगे एफ टू इसको वापस से पुल कर, पुश करेगा, पुश करके इधर लेके आएगा, तो ये इधर मूव करके आ जाएगा। फिर इसका फोर्स का स्ट्रेंथ बढ़ जाएगा, तो फिर ये इसको पुश इधर करेगा, तो बार बार ये चार्ज ऐसे घूमते रहेगा, यहाँ पर ऐसे घूमते रहेगा, तो एस एच एम करेगा। तो जब एस एच एम करेगा तो इसका अपना कुछ टाइम पीरियड होगा, फिक्स टाइम पे घूमते रहेगा ना, तो अपना इसका टाइम पीरियड होगा। तो टाइम पीरियड निकालने के लिए एक एस एच एम में कंडीशन होता है क्लास इलेवेंथ में, जो आप लोगों को मालूम होगा कि F net must be directly proportional to X, ठीक है। तो एस एच एम ये तभी करेगा जब यहाँ पर जो ये एक्स है ये बहुत ही छोटा हो किससे, ए से, ए के डिस्टेंस से। तो उस केस में अगर ये एक्स बहुत ही छोटा हो गया, मतलब नेग्लिजिबल हो जाएगा, तो यहाँ पर ये नेग्लिजिबल होने के कंडीशन में आपको only A to the power four remaining रहेगा। तो अब आप यहाँ से एफ नेट को थोड़ा सिंप्लीफाई कर सकते हैं और एफ नेट आपको मिलेगा K Q Q four A X upon A to the power four. अभी एक ए कैंसिल होगा तो K Q into small Q into X upon A cube. अब ये एफ नेट आ गया। अब यहाँ से देखिए आप एफ नेट का कंडीशन फुलफिल हो रहा है कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एक्स। तो अब आप यहाँ से इसको उठा करके और ये जो एफ नेट का एक कंडीशन होता था M omega square X, negative sign है ना, नेगेटिव साइन यहाँ पे आता है बट मैं नहीं ले रहा हूँ, मैं ओनली मैग्नीट्यूड ले रहा हूँ, क्योंकि नेगेटिव साइन अगर आप लेंगे तो इधर भी नेगेटिव आपको लेना पड़ेगा और उधर में नेगेटिव होगा बिकॉज आप डिस्प्लेसमेंट इधर कर रहे हो, है ना, बट नेट फोर्स का डायरेक्शन क्या इधर है ना, तो यहाँ पर भी क्या आना चाहिए, माइनस आना चाहिए। तो मैंने यहाँ पर भी मैग्नीट्यूड लिया है तो यहाँ पर भी मैं मैग्नीट्यूड ही लूँगा, है ना। अगर माइनस लेंगे तो आपको दोनों जगह पे माइनस लेना पड़ेगा, तो मत लीजिए क्योंकि माइनस लेंगे तब भी आपको वो कैंसिल आउट करना ही पड़ेगा, तो आप वहाँ पर नहीं ले सकते उस चीज़ को, कोई दिक्कत नहीं है, छोड़ सकते हैं। अब बोथ साइड से एक्स कैंसिल होगा, है ना। अब ये K Q into small Q upon M into A to the power three, अब ये ओमेगा हो गया रूट में। फिर आप इसको लिख सकते हैं टू पाई अपॉन टी, तो फिर टी इज इक्वल टू क्या मिलेगा हम लोगों को, two pi into M A cube upon K into Q into small Q, ठीक। तो आपको ये यहाँ पर टाइम पीरियड मिल गया, है ना, ये आपको यहाँ से टाइम पीरियड मिल गया। तो जब एस एच एम करेगा, बट इसमें दो तीन पॉइंट्स हैं जो बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला चीज़ कि F net directly proportional to X cube होना चाहिए, एक्स होना चाहिए, और ये तभी आ सकता है जब ये कंडीशन फुलफिल हो, है ना। तो ये कंडीशन फुलफिल हो तभी ये पॉसिबल है, है ना। और फिर आपको दोनों को फोर्स का फॉर्मूला भी मालूम होना चाहिए इक्वेट करने के लिए, तो आप इक्वेट करके यहाँ पे टाइम पीरियड फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है, ओके। सो ये दो क्वेश्चन, अ, बड़े इंपॉर्टेंट था, आप इसको याद कीजिए, अच्छे से समझिए। अब हम लोग, अ, कोशिश ये करेंगे कि जो थियोरेटिकल क्वेश्चंस हैं या फिर जो थ्योरी है उसका अलग सेक्शन रखें वीडियोस का, और उससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस हैं वो थोड़ा बहुत दो एक दो क्वेश्चन हम लोग थ्योरी के साथ प्रैक्टिस करेंगे। बाकी जो नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो अधिक हैं, एक्स्ट्रा हैं, उसको हम लोग अलग एक सेक्शन बनाएंगे वीडियो का, ठीक है, और उसमें उसको हम लोग अपलोड करते रहेंगे, है ना। तो वो वहाँ पर होने से क्या फ़ायदा होगा, जिसको थ्योरी पढ़ना होगा वो सिर्फ थ्योरी का वीडियोज़ वॉच कर सकता है, और जिसको क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस करने होंगे साथ में वो दूसरे वीडियोज़ को भी देख सकता है, वॉच कर सकता है।